एक दिन छोटी से गांव में एक छोटी सी बच्ची का नाम अली था। अली का सबसे पसंदीदा काम खेलना था। वो हमेशा खेलों की दुनिया में गुम रहता था। एक दिन वो अपनी दोस्तों के साथ गेंद खेल रहा था। गेंद एक तरफ फेंकी गई और अली ने दौड़कर उसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन अचानक अली का पाँव पत्थरों में चबक गया और वो गिर गया। अली को दर्द होने लगा और वो रोने लगा। उसकी दोस्त धीरे से पास आई और उसको देखकर परेशान हो गई। वो उसे अस्पताल ले गई। अस्पताल में डॉक्टर ने अली का देखभाल की और उसे टेस्ट करने की बात कहा, तुमने अपने पाँव को जख्मी कर लिया है, आपको चलना बंद कर दिया गया है, लेकिन जल्दी ही आपको ठीक कर दिया जाएगा। अली को तसव्वुर करना पड़ा कि वो कुछ दिनों तक खेल नहीं सकता और उसे बहुत अफसोस हुआ, लेकिन उसने डॉक्टर की बातों पर अमल किया और तंदुरुस्त होने के लिए तैयारी की। अली की माँ ने उसे हमेशा मजीदी की हमायत दी और वो ठीक हुआ। अब वो खेलने के लिए मजीदी का इस्तेमाल करता है और अपनी दोस्तों के साथ खेलता है। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि कभी भी हमें उम्मीद नहीं हारनी चाहिए और किसी भी मुश्किल का सामना करने पर हमें कामयाबी हासिल हो सकती है।